योनू अपना फोन छोड़कर कहीं गया होगा। उसका फोन इसीलिए आप
हाँ, वो इस वक्त मेरे ससुर जी से बहुत जरूरी बात कर रहा है। शायद तुम्हें पता नहीं है, लेकिन योनू की वजह से हमारे परिवार का माहौल इस वक्त बहुत ही ज्यादा खराब है।
है? ऐसा क्या हो गया?
मेरे ससुर जी के कमरे में उसने जासूसी करने, खैर वो बात जाने दो। क्या तुम्हें पता है योनू मेरी बेटी को डिवोर्स देना चाहता है?
वो क्या बोल रही हैं?
उसने इस बारे में एक बार जिक्र किया तो था, लेकिन मैंने माना नहीं। आप तो जानती हैं मियाँ बीवी में लड़ाइयाँ चलती ही रहती हैं, तो मुझे लगा ये मामला सुलझ गया होगा अब तक।
शायद उन्हें डिवोर्स के बारे में पता चल गया है।
क्या करें, शायद आपको बच्चों की बातें एक बार सुन लेनी चाहिए।
याद है उनकी शादी में तुमने एक बार मुझसे कहा था कि बेहतर होगा अगर मैं उनकी खुशी के रास्ते में ना आऊं, लेकिन अब मैं उनका डिवोर्स करवा कर ही रहूंगी और तुम बीच में मत आना।
क्या हुआ माँ? क्या बोल रही थी?
अब मैं क्या करूं, क्या करूं समझ नहीं आ रहा। वहां ये क्या चल रहा है?
माँ, कुछ तो गड़बड़ है। अगर योनू का सच में डिवोर्स हो गया तो? हम्म? बेवकूफ कहीं के।
हाँ तो फिर इसमें इतनी बड़ी क्या दिक्कत है? जैसे सेब फेमस हुए, आप भी बिल्कुल वही तरीका अपना सकते हो। आप अपनी बहू को बुलाइए और पैर का बाइट लेके बोलिए, वाह क्या बात है, मैंने इससे मीठे सेब आज तक नहीं खाए।
मतलब मैं अपनी बहू की मदद फिर से मांगू?
उसकी मदद पर पहले हमारा ही हक था ना। हाँ, ये तो वो लोग हैं जिन्होंने बहती गंगा में हाथ धो लिए।
तुम बताओ क्या कहते हो?
बहुत कमाल की बात थी कि मिस होंग इतनी बिजी होने के बावजूद टाइम निकाल कर आई और सबको गिफ्ट्स भी दिए। लेकिन एक ससुर होने के नाते अपनी बहू से मदद मांगना ये अच्छा नहीं लगता।
सही कहा।
इज्जत भी चली जाएगी।
सच में?
तो तुम कहना चाहते हो हम उस पाक सोखुन के सामने हार मान जाए क्या?
अरे हद है यार, तुम हमेशा इतने इमोशनल क्यों हो जाते हो? क्या तुम एक आईएनएफपी हो?
तुम ये क्या बात कर रहे हो? मैं पाक चुन सिख हूं।
मैं तुम्हारे गोल्स की बात कर रहा हूँ। क्या तुम अपने गोल्स तक पहुंचने के लिए जो हो सकता है वो करते हो या सिर्फ उसकी फिक्र करते हो? तुम आईएनएफपी हो या ईएनएफजे हो?
ऐसा है तो मैं एक आईएनएफपी हूँ।
तो फिर तुम्हें उसे पेड़ खिला देने चाहिए और उनकी तारीफ करवा लेनी चाहिए। लेकिन उससे पहले तुम्हें मिस होंग की वो सेब खाने वाली वीडियो हटवानी होगी। अगर तुम खामखा।